तो इस एपिसोड में हम लोग बात कर रहे हैं कि अपने को option खरीदना कब है, बेस्ट वे क्या है option खरीदने का। मैं उसके लिए एक थोड़ा सा आपको पहले मैं ओवरव्यू दे दूं। देखिए, जो लोग पूरा महीना महीना भर स्टॉक की options को रख के बैठते हैं ना, तो प्लीज़ यार do not carry any buy options. अगर मैं बात करूं, do not carry any position in buy options. Reason being, भाई आपको नहीं पता मार्केट अगर आगे दस दिन भी रुका ना, आपको कुछ नहीं देने वाला मार्केट, पैसा नहीं देने वाला आपको। देखिए मार्केट यहाँ पे अगर आप देखें एक ही दायरे में घूमा, ठीक है, कब से कब तक घूमा मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, बड़ा बढ़िया तरीके से आपको मैं सब बताऊंगा। ये देखिए, दस जून को उनतीस सौ पिचहत्तर रुपये का भाव था किसका, रिलायंस इंडस्ट्री का। मैं सिर्फ सिंपली एक एग्जांपल ले रहा हूँ कि अगर मैंने रिलायंस इंडस्ट्री की उनतीस सौ वाली कॉल में ट्रेड किया होता, जो कि मोस्टली लोग क्या करते हैं, महीने के स्टार्टिंग में ही बैठ जाते हैं कॉल पुट्स में पोजीशन बना करके बाय करके, उनको फ़ोन आता है और या कोई कॉल आती है या कंपनी ब्रोकिंग हाउस से कॉल आती है कि भाई ये बाय कर लो और इसका टारगेट इतना, स्टॉप लॉस इतना। स्टॉप लॉस कोई लगाता नहीं है मार्केट में, पूरा महीना आप लोग पोजीशंस पे बने रहते हैं। तो बेस्ट, अभी यहाँ पे दिक्कत परेशानी क्या है, प्रीमियम का टूटना। अब प्रीमियम टूटता कब है सबसे ज़्यादा, तो प्रीमियम सबसे ज़्यादा टूटता है स्विंग, स्विंग ना आने पर। मार्केट में अगर स्विंग आएगा तो आपको option बाय बहुत अच्छा फ़ायदा देगी। Market continuously up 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 है, अगर ये वाला इस तरीके का ट्रेंड है फॉर एग्जांपल ये, तो मार्केट आपको डेफिनेटली पैसा देगी। अगर या इस तरीके का ट्रेंड है तो पुट आपको पैसा देगी, ठीक है। अगर इस तरीके का ट्रेंड है तो कॉल option आपको पैसा देगी, राइट। लेकिन अगर ट्रेंड आपका ये वाला ट्रेंड है तो आपको option बाय बहुत महंगा पड़ेगा आपको। तो अभी मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल देता हूँ, ये देखिए, आप चेक कीजिए कि इस दिन option का प्राइस क्या था। ये देखिए, रिलायंस का प्राइस क्या है, उनतीस सौ चौरासी रुपये, राइट। नीचे कहाँ तक गया जी, कितना गया जी, नीचे गया जी उनतीस सौ पाँच रुपया। फिर देखिए यहाँ पे अगर आप देखें उनतीस सौ पचहत्तर रुपये, पचासी रुपये में ज़्यादा फ़र्क नहीं है। लेकिन अब option पे इम्पैक्ट देखिए क्या है, यहाँ पे समझने वाली चीज़ है।
अब ये हमने option का उसी दिन का हाई लिया जिस दिन रिलायंस ने अपना उनतीस सौ पचासी रुपये का हाई मारा। option का प्राइस क्या था? एक सौ दस रुपये। उनतीस सौ वाली कॉल, उनतीस सौ वाली कॉल का प्राइस। अब यहाँ पे देखिए option में क्या कहानी हुई, नीचे कहाँ तक गई, अट्ठावन रुपये चौवन पैसे नीचे, राइट। अब देखिए अप साइड देखिए आप, रिलायंस फिर से आ गया, 19 जून को फिर से हाई बनाया उनतीस सौ पचहत्तर का, लेकिन हमारी option का भाव क्या था, 83 रुपीज़। बॉस सत्ताईस रुपये प्रीमियम टूट गया आपका यहाँ पे, सत्ताईस रुपये प्रीमियम टूट गया आपका यहाँ पे। ये देखिए आप ध्यान से, ये क्या हो रहा है, सत्ताईस रुपये प्रीमियम लूज हो गया। और स्टॉक फ्यूचर या अगर मैं स्पॉट प्राइस की बात करूँ रिलायंस की, तो फिर से वो उसी लेवल पे आ गया, लेकिन option टूट गया। सो ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट जो आ, मार्केट में प्री option trading की अगर स्पेशली बात करूं, ये सबसे बड़ा लॉस है option बायर को। भाई आप option बाय कर रहे हैं, कोशिश कीजिए कि सेम डे के लिए ट्रेड करें, उसको कैरी करने का ज़रूरत ही नहीं होना चाहिए। Point number one. Point number two, अगर option बाय आपको करना है तो आपको ट्रेंड क्लियर होना चाहिए, और ट्रेंड भी किस तरीके का, कुछ इस तरीके का ट्रेंड होना चाहिए मार्केट में, तब आप option में पैसा कमा सकते हैं। ये कॉल option बाय के लिए, और अगर पुट option बायर की बात करूं तो ये, ये ट्रेंड अपने को चाहिए, लगातार नीचे मार्केट जाए तब जाके option बायर को चांदी ही चांदी होगी। लेकिन अगर, अगर आपने मार्केट में करीबन पाँच से छः ट्रेडिंग सेशन भी ऐसे चल पड़े ना, तो आपका option बाय का प्राइस वही आना मुश्किल हो जाएगा आपके लिए। बेस्ट वे इज कि आप डे टू डे बेसिस पे एक्टिविटी करें। अगर आप, अगर आपको कॉन्फिडेंस लेवल आपका हाई है, आपके पास टूल्स हैं, आपके पास स्ट्रेटजीज है, आपके पास इंफॉर्मेशन है, और आपको साथ ही अवेयरनेस है बाज़ार के ट्रेंड की। लेकिन अगर आपको इनमें से एक चीज़ की भी कमी है तो कोई फ़ायदा नहीं है option बाइंग में जाने का, बिल्कुल भी। एक एक लाख रुपए, दो दो पाँच पाँच लाख रुपए लॉग लॉस दे देते हैं options में, पूरा महीना रख के रखेंगे और एंड में जाके option ज़ीरो। अभी देखिए उनतीस सौ वाली कॉल का प्राइस एक सौ दस रुपये, लेकिन अभी क्या हालत हो गई है, रिलायंस आपका उनतीस सौ दस रुपये है, रिलायंस में कोई फ़र्क नहीं पड़ा, वो आज भी टस से मस नहीं हुआ, उनतीस सौ रुपये है, लेकिन आपकी option तेरह चौदह रुपये घूम रही है। एक सौ दस रुपये की option तेरह चौदह रुपये केवल। बहुत बड़ा पॉइंट है यार, बहुत ही बड़ा पॉइंट है, बहुत ही बड़ा बिग पॉइंट है ये।
हो सकता है कि डे टू डे में इतना फर्क ना पड़े options में, लेकिन जब आप उसको कैरी फॉरवर्ड कर लेते हैं तो वो आपकी कैपिटल को स्पॉइल कर देती है। बशर्ते बशर्ते आपने अगर option बाय किया, मान लीजिए इस भाव में, क्या भाव है जी यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं। मान लीजिए आपने एक सौ दो रुपये में option उठाई, एक सेकेंड इसको हम लोग हटा देते हैं, यहाँ से हम प्राइस लेवल लेते हैं ये वाला। तो मान लीजिए आपने एक सौ एक रुपये में सत्तावन पैसे में option उठाया रिलायंस का, आपको लगा कि बाज़ार जो है अब तेज़ है। अब देखिए अगर इस तरह का ट्रेंड आया तो बाज़ार में क्या बढ़िया यहाँ पे मुनाफा आपका स्टार्ट हो गया। एक सौ दस रुपये, चाहे धीरे धीरे ही चल रही है, एक सौ सोलह रुपये, फिर देखिए आप एक सौ अठतीस रुपये भाव, क्या बात है। फिर देखिए रिलायंस ने और पैसे डाले, एक सौ सत्तर रुपये भाव, आया मज़ा यहाँ पे। आप देखिए अगर आपको, आपने मान लीजिए पुट में option बनाया बाइंग का, राइट, एक सौ अट्ठावन रुपये में आप बेचेंगे अगर आपने इसको पुट बनाया तो आगे देखिए, ये देखिए अठहत्तर रुपये। तो पैसा वही आपको इस तरीके के ट्रेंड में बनेगा, आपको इस तरीके के ट्रेंड में पैसा नहीं बनेगा। ये, ये वाला जो ट्रेंड है ये option सेलर के लिए है। सो आप एक चीज़ नोट कर लीजिए कि when we do option selling, the big question is, तो इसका आंसर क्या है? When we do start option selling, तो इसका आंसर है सबसे बढ़िया, when you may predict the market sideways, कि एक रेंज में रहने वाला है बाजार, फिर आप option को सेल कर सकते हैं। I hope आपको वो आंसर मिल गया होगा जो आपको हो सकता है आप जिसे आप क्लिक ना कर पा रहे हो, आपको कारण ना पता चल रहा हो, या आपने कहीं से सुना है बट आप इंप्लीमेंट नहीं कर रहे हो उसको, तो वो बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक है। And when we do start option buying, question next is when we do start option buying. So answer is, answer is when you may predict market is one side.
When you may predict market is one side. So भाई वन साइड बाजार है तो option बाय कीजिए, कोई नुकसान नहीं है। लेकिन अगर मार्केट आपका साइडवेज है तो फिर आपको सोचना पड़ेगा, आपको option सेलिंग में ही आना चाहिए, ना आपको पुट बाय करना चाहिए ना आपको कॉल बाय करना चाहिए। फिर आपका प्रीमियम बहुत गंदे तरीके से टूटता है और वो वापस नहीं आता, चाहे शेयर का प्राइस वहीं पे खड़ा है। ये सबसे बड़ी problem. Okay my friends, I hope आपको आंसर मिल गया होगा कि option आपको बाय और option सेलिंग आपको कब करना चाहिए। अगर अभी भी आपके मन में कोई दुविधा बनी हुई है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में टैग कीजिए ताकि मैं आपका साथ दे सकूं और आपको सही डायरेक्शन दे सकूं। Thank you so much. Keep learning, keep watching my videos and keep sharing my videos.